अरे जो कहा गया कि शंकराचार्य अद्वै मतलब माया का अस्तित्व नहीं स्वीकार करते।
उसको इल्यूजन मानते हैं ना, भ्रम है। माया के रूप में परिभाषित किया गया है कि संसार के लोग जिसको माया कहते हैं असल में वो भ्रम है, ठीक है, उसी में उलझे रहते हैं, लेकिन है कुछ नहीं, वो एक इल्यूजन है, एक एक प्रकार का भ्रम है।
ओके सर।
माया सिर्फ अटकाने के लिए है, रोकने के लिए। जैसे परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं आप और उसी समय कोई इवेंट आ जाता है, कोई घर में कोई शादी फंक्शन इत्यादि आ गया, वो आपको रोकने का एक वो तरीका है। जैसे व्हाट्सएप ले लीजिए, वो एक तरीका है आपको सिलेक्शन से रोकने के लिए, एक इल्यूजन है, एक भ्रम है। आप उसको किनारे कर देते हैं, आपको ये लगता है कि व्हाट्सएप पे जो क्वेश्चन आते हैं ना उनसे हम सेलेक्ट हो जाते हैं या वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उसकी बजाय जो पुस्तकों में लगे रहते हैं वो शायद नहीं हो पाते सेलेक्ट। अगर ये दिमाग में चलता है तो ये भ्रम है। हकीकत में उस व्हाट्सएप पे आने वाली सामग्री भी कहाँ से आती है? किताबों से ही घूम फिर के आती है ना, तो वो एक इल्यूजन है सिर्फ, उस भ्रम में ही लोग अड़े रहते हैं। विशिष्टाद्वैतवाद, ये अभी थोड़ी देर पहले जिसको हमने क्लियर किया, अद्वैतवाद और उसमें विशेषताएं हो। इसके प्रवर्तक जगतगुरु रामानुजाचार्य सत्ता को एक ब्रह्म की ही सत्ता को ब्रह्म की ही मानते हैं, लेकिन जैसे वृक्ष की शाखाएं होती है, पत्ते होते हैं, फल होते हैं, फूल होते हैं, उसी के अलग अलग अंग है। एक ही वृक्ष में विविधता है, अलग पत्तों की अलग विशेषताएं हैं, शाखाओं की अलग विशेषताएं हैं, फलों की अलग, फूलों की अलग विशेषताएं, लेकिन है तो अंततः जाकर के वृक्ष ही वो। ठीक वैसे ही जीव यानी कि आत्मा, माया, परमात्मा, ये सब अलग अलग गुण हैं। किसके? परमात्मा के ही। जीव भी किसका अंश है? परमात्मा का अंश है। परमात्मा का एक, जैसे पेड़ का एक अंश शाखा है, पेड़ का एक अंश पत्ते हैं, एक अंश फल है, एक अंश फूल है, ठीक उसी प्रकार जीव, माया, ये क्या है? परमात्मा के ही अंश है। जो अंश अपने अपनी विशिष्टताएं रखते हैं, इसलिए वो विशिष्ट है। इनके बीच में पहले अंतर आता है, पहले भेद हैं। जब हम इनकी विशेषताओं को आधार बना के देखते हैं तब तो भेद दिखाई देता है, लेकिन वास्तविक रूप से कोई भेद नहीं है। विशिष्ट रूप से ये क्या है? अद्वैतवाद में चले जाते हैं। विशिष्ट रूप से इनके बीच अभेद है, भेद नहीं है। सिर्फ इनकी विशेषताओं के कारण हमें अंतर दिखाई देता है। इसलिए इस दर्शन को नाम दिया गया विशिष्ट अद्वैतवाद। यहाँ माया यहाँ मिथ्या नहीं है, ब्रह्म भी सत्य है और माया भी सत्य है। वो कहते हैं सब सच है। जैसे इस वृक्ष में शाखाएं भी सच है, पत्ते भी सच हैं, फल भी सच है, फूल भी सच है, जड़ें भी सच है, सब कुछ सच है, झूठ कुछ भी नहीं है। ठीक वैसे ही यहाँ पर भी न तो ब्रह्म झूठ है वो भी सत्य है, न माया झूठ है वो भी सत्य है, और न ही जो है परमात्मा, सॉरी आपका क्या कह सकते हैं, आत्मा, और न ही आत्मा झूठ है, वो भी सच है। सब किसके अंश है? इसके अंग है, इसके अवयव है। जैसे वृक्ष के अवयव है शाखाएं, पत्ते, फल, फूल इत्यादि। कुछ भी झूठ नहीं है, कुछ भी मिथ्या नहीं है। माया का भी अस्तित्व है, क्यों? क्योंकि संसार का अस्तित्व है। संसार है तो संसार में माया भी है। जबकि शंकराचार्य क्या कहते हैं? माया सिर्फ एक भ्रम है, एक इल्यूजन है, वो मिथ्या है। विशिष्ट अद्वैत में रामानुजाचार्य क्या मानते हैं कि माया मिथ्या नहीं है, माया भी सच है, जैसे संसार सच है, जैसे एक पेड़ पर उगा हुआ फूल सच है, पत्ते सच है, फल सच है, सबकी अपनी अपनी विशेषताएं और सब सच है, ठीक उसी प्रकार। ठीक है। द्वैत अद्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद निम्बार्काचार्य के द्वारा स्थापित किया गया। दोनों को ही सही मानते हैं, द्वैत को भी अद्वैत को भी। समुद्र और उसकी बूंद अलग अलग भी है और एक भी है। आपने जिस घड़े में से गिलास भरी है और जिस गिलास का जिस गिलास में पानी है उस पानी को आप अलग भी मान सकते हैं, ये भी कह सकते हैं ये गिलास का पानी है और वो घड़े का पानी है, कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। जैसे आ, फल को हम क्या कहेंगे? फल कहेंगे, ऐसे थोड़ी कहेंगे कि नीम का पेड़ है, है ना। वास्तविक रूप से तो उसको क्या बोलेंगे आप? फल ही बोलेंगे, नीम का पेड़ थोड़ी बोलेंगे उसको, नीम के फल को। लेकिन आप नहीं भी कह सकते हैं, आप अंततः जाकर के यही कहेंगे कि ये तो आया तो इसी से है, बना तो इसी से है, निर्मित तो इसी से है। इसलिए इस सिद्धांत को क्या बोलते हैं? द्वैत अद्वैत, भेद और अभेद, दोनों मत जो है ये सिद्धांत स्वीकार करते हैं। इसी प्रकार आत्मा को भी स्वीकार करते हैं कि आत्मा अलग है, आप मानो तो परमात्मा से अलग है, नहीं मानो तो परमात्मा का हिस्सा है। जैसे बूंद और समुद्र को आप अलग अलग करके देख सकते हैं और अंततः जाकर के फाइनली जो जब आपको ज्ञान प्राप्त होता है ना, तब वो एक ही है। ठीक उसी प्रकार अंत में जाकर के आत्मा इस परमात्मा का हिस्सा ही है, यही साबित होगा। हमारे नजरिए से, एक तरीके से दुनियावी नजरिए से आपको अलग अलग लग सकती है, लेकिन है एक ही। ये सिद्धांत ये बात कहता है। अंश और अंशी को आप अलग कह सकते हैं। जैसे शक्ति जो होती है ना किसी व्यक्ति में, शक्तिमान मतलब कोई व्यक्ति, शक्ति शक्तिमान से अलग नहीं है, शक्तिमान की ही होती है। ताकत आप आपसे बाहर थोड़ी निकल जाती है जब आप धक्का मारते किसी को, आपके अंदर ही रहती है, वो आपके अंदर से ही उद्भुत है, वो आपके अंदर से ही पैदा हुई है, प्रकट हुई है, लेकिन आपने उसको ताकत नाम दिया है।